अस्सलाम वालेकुम जी। So we are starting with another lesson जिसमें हम लोग देखेंगे कि डिफरेंट fonts को थर्ड पार्टी वेबसाइट से कैसे Download किया जाता है और उसको कैसे यूज़ किया जाता है। सो थर्ड पार्टी से fonts आप कब कब Download करेंगे, इसकी ज़्यादा ज़रूरत तब पड़ सकती है कि जब आपकी जो करंट लाइब्रेरी है fonts की टूल के अंदर, वहाँ पे आपको कोई font पसंद नहीं आता या ऐसा font आपको चाहिए जो कि आपके design के साथ सही फिट बैठे और आपको यहाँ से लाइब्रेरी के अंदर वो font नहीं मिलता, या आप किसी ऐसे प्रोजेक्ट पे काम कर रहे हैं जिसमें क्लाइंट की एक रिक्वायरमेंट है और वो एक आपको font का नाम बता रहा है कि यही font ही इस्तेमाल करना है, और फिर आप देखेंगे कि अगर वो इस लाइब्रेरी में अवेलेबल नहीं है then definitely you will have to look for it on third party websites. और बहुत सारी और वजूहात हो सकती हैं। आ, आपको design कहीं पे अच्छा लगता है और आप उस designer से पूछते हैं कि आपने क्या font इसमें यूज़ किया, सो you really want कि आप भी उसी font को अपने designs में यूज़ करने की कोशिश करें। So there can be a lot of reasons जिसकी वजह से आप थर्ड पार्टी वेबसाइट्स की तरफ मूव करेंगे। सो, तरीका बहुत आसान है जी, मैं आपके साथ कुछ वेबसाइट्स शेयर कर लेता हूँ जहाँ से आप फ्री fonts Download कर सकते हैं। Uh, तो सबसे पहली और the most recommended third party website is fonts dot google dot com. तो आप इस वेबसाइट पे आते हैं और यहाँ पे आके आपको डिफरेंट font font families मिलेंगी। इस वेबसाइट की कुछ इंटरेस्टिंग चीज़ें हैं, जैसा कि आप समझते हैं कि फॉर एग्ज़ाम्पल हमने जॉन मैंगो के लिए हमने एक font चूज़ करना है। So I just wrote John Mango इस टेक्स्ट फील्ड के अंदर और यहाँ पे जितनी भी font फैमिलीज़ अवेलेबल थी उसने सारी फैमिलीज़ के अंदर जॉन मैंगो टाइप किया और अब हम देख सकते हैं कि ज़्यादा बेहतर font कौन सा लग रहा है। तो यहाँ से आपको जो font पसंद आए, for example let's go with this Rubik font. So ये कुछ अच्छा लग रहा है, बेहतर लग रहा है। सो मैं इस पर क्लिक करता हूँ। इसके बाद मैं इसकी यहाँ से Download फैमिली बटन पे क्लिक करके इसकी फैमिली को Download कर लेता हूँ। ठीक है जी। इसके बाद मैं इस ज़िप फोल्डर को अनजिप करता हूँ।
इस फोल्डर को हम ओपन कर लेते हैं और यहाँ पे हमें दो तरह की वेरिएशंस मिलेंगी इस font की। So one is italic and one is the normal font. So एक हम इस font पे, इस फाइल पे जो टी टी एफ फॉर्मेट के साथ है, इस पर डबल क्लिक करते हैं। तरीका बिल्कुल सेम है, अगर आप विंडोज़ यूज़ कर रहे हैं तो विंडोज़ के ऊपर और मैक ओ एस के ऊपर, दोनों के ऊपर तरीका बिल्कुल सेम है font इंस्टॉल करने का। जब आप डबल क्लिक करेंगे विंडोज़ जो ओपन होंगी वो थोड़ी सी डिफरेंट हो सकती हैं, लेकिन मेथड बिल्कुल सेम है। सो, हमने रूबिक इंस्टॉल किया and most probably Rubik already installed है आ, मेरे सिस्टम के अंदर। सो, इसी तरीके से हम font को इंस्टॉल करेंगे। सो, इसका नाम आपने याद रखना है रूबिक। इसके बाद हम इसका जो अटैलिक वर्जन है उसको भी इंस्टॉल कर लेते हैं, राइट। इसके बाद जी हम वापस आते हैं अपने टूल के अंदर और यहाँ पे जोन मैंगो पे क्लिक करते हैं और यहाँ से रूबिक सर्च करते हैं। So there is Rubik regular, Rubik medium, Rubik italic. Most probably ऐसे fonts हैं जो कि ऑलरेडी मेरे सिस्टम में अवेलेबल थे और ज़्यादा वेरिएशंस के साथ अवेलेबल थे। तो हम यहाँ से रूबिक रेगुलर को चूज़ करते हैं और ये जो हमारी कोटेशन है हम इसको भी रूबिक में कन्वर्ट कर लेते हैं। So let's go with Rubik medium. So this is how you can download the fonts and you can install the fonts. अब गूगल fonts की और कुछ इंटरेस्टिंग चीज़ें हैं जो कि हम देख लेते हैं। इसके बाद ये आप डिफरेंट कैटेगरीज में जाके सर्च कर सकते हैं। For example you need a kind of a handwriting font, तो आप सिंपल यहाँ पे जाएं और कुछ फिल्टर्स को अप्लाई करें and you will get some handwriting fonts. तो अगर आपको कुछ इस तरह का font चाहिए अपने design के अंदर, सो बहुत ही आसान है, फ़िल्टर अप्लाई करें and you will get the font. अगर आपको मल्टीपल लैंग्वेजेस में चाहिए, for example you are looking for something you need to write in Arabic, so ये एक लतीफ़ के नाम से font है, आप इसको download करें। ये आपको डिस्प्ले तो इंग्लिश में करे but you will be able to write Arabic. लेकिन हम देखेंगे बाद में आने वाले लेक्चर्स के अंदर कि आप Urdu और अरबिक को कैसे लिख सकते हैं Adobe Illustrator के अंदर। So at this moment you can ignore it. इसके बाद डिफरेंट font properties हैं जी, आपको कितनी थिकनेस वाला font चाहिए, यहाँ से हम वापस ऑल लैंग्वेजेस कर लेते हैं। सपोज़ आपको बहुत थिक font चाहिए, so we do not have this kind of a thick font. तो यहाँ पे आप जिस तरह की थिकनेस चूज़ करेंगे उस तरह के आपको font वेरिएशंस डिस्प्ले कर देगा। हैंड राइटिंग को भी ख़त्म कर लेते हैं, सारे कर लेते हैं ताकि आपको ज़्यादा बेहतर रिजल्ट्स नज़र आएँ।
So now go with maximum thickness. जी, तो अब हमें ज़्यादा थिकनेस वाले फ़ॉन्ट्स यहाँ पे नज़र आ रहे हैं। सो अब यहाँ पे कुछ फ़िल्टर्स अप्लाई करके आ, अपने रेलेवेंट रिजल्ट्स गेट कर सकते हैं। इसके बाद आप साइज़ देखना चाहते हैं डिफरेंट साइज़ेस के अंदर, तो आप यहाँ से साइज़ चेंज कर लें। और ये जितने भी फ़ॉन्ट्स हैं they are all free, you can easily use this fonts in your every kind of project. इसमें कभी भी आपको स्ट्राइक नहीं आएगी, कभी भी कॉपीराइटिंग इशू नहीं आएगा। सो आप इजी होके रिलैक्स होके fonts dot google dot com से फ़ॉन्ट्स को डाउनलोड करके यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा जो सेकंड हमारे पास वेबसाइट है जहाँ पे आप फ्री होके रिलैक्स होके फ़ॉन्ट्स को यूज़ कर सकते हैं, जिस पे आपको कॉपीराइटिंग या स्ट्राइक नहीं आ सकती, दैट इज़ अडोबी fonts. लेकिन इसके लिए ज़रूरी है कि आपके पास अडोबी की सब्सक्रिप्शन हो यहाँ से फ़ॉन्ट्स को यूज़ करने के लिए। सो, यहाँ पे भी आपको डिफरेंट तरह के फ़िल्टर्स मिलेंगे, डिफरेंट तरह के टैग्स मिलेंगे जहाँ से आप फ़ॉन्ट्स को फ़िल्टर कर सकते हैं। और उसके बाद सेम तरीका है डाउनलोड करने का और सेम तरीका है उनको इंस्टॉल करके यूज़ करने का। इसके बाद दो और वेबसाइट्स मैं आपसे शेयर कर लेता हूँ। One is one double zero one free fonts dot com and the one is the fonts D A fonts dot com. तो यहाँ पे आपको डिफरेंट कैटेगरीज मिलेंगी। दोनों websites almost they are very similar. You want fonts that are categorized in old school category, तो आप यहाँ से कुछ इस तरह के फ़ॉन्ट्स ले सकते हैं और उनको यूज़ कर सकते हैं। बिल्कुल ऐसे ही जो one double zero one free fonts हैं, यहाँ पे भी आपको कुछ कैटेगरीज नज़र आएंगी। For example you want something calligraphy fonts, तो आपने उस कैटेगरी पे क्लिक किया और आपको सिमिलर फ़ॉन्ट्स उस कैटेगरी से रिलेटेड यहाँ पे नज़र आ रहे हैं। सो सेम तरीका है डाउनलोड करने का। आ, मैं आपको एक फ़ॉन्ट डाउनलोड करके दिखाई देता हूँ। So let's download this Southern Array font. So इसको मैं यहाँ से डाउनलोड कर रहा हूँ। So let's download the file. इसको हम दोबारा से अनजिप करते हैं, इसको ओपन कर लेते हैं, ये dot T T F file इसकी इंस्टॉल कर लेते हैं। And let's let's remember the name of this font, Southern Array, ताकि हम इसी नाम से इसको सर्च कर सकें। So let's select the content and S O U T H, Southern area personal use only. So यहाँ पे आपने font सेलेक्ट किया और उसके बाद आपने उसको चूज़ कर लिया। So this is how you can download the fonts from third party websites and how to use them in your document in Adobe Illustrator. So आप कोई भी अपनी पसंद का font इन वेबसाइट से जाके download करें, उसको इंस्टॉल करें और उसको अपनी जो कोटेशन आप इस वक्त लिख चुके हैं उसका font चेंज करने की कोशिश करें और देखें कि आपके पास क्या रिजल्ट्स आते हैं। So see you in the next lesson. Thank you so much.